आज मेरे चैनल में स्वागत है। चलिए हम चैप्टर वन इलेक्ट्रिक चार्ज का जो superposition principle based on Coulomb's force उसका हम न्यूमेरिकल्स करेंगे। जैसे अक्सर क्या होता है, ट्रायंगल्स और स्क्वायर के कॉर्नर में जब चार्ज रखते हैं तो किस तरह से फोर्स निकालना है, रिजल्टेंट फोर्स या ये सब चीज़ जो क्वेश्चन होते हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट है, तो उसके बारे में हम डिटेल में हम समझेंगे। ठीक है, तो पूरा वीडियो देखिए तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हमने पिछले वीडियो में देखा कि कूलम्स लॉ जो है दो चार्ज के बीच में फोर्स के बारे में बताता है। ठीक है, जैसे ये पॉजिटिव चार्ज और ये भी पॉजिटिव चार्ज है तो ये एक दूसरे को रिपेल करेंगे, और एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। ठीक है, तो ये हमने सीखा था और बाकी इसमें भी हम ये बातें लागू करेंगे। ठीक है, तो लेकिन अभी यहाँ पर समझने का बात यह है कि यदि दो से ज़्यादा चार्ज रहेंगे तो कैसे हम नेट फोर्स निकालेंगे। ठीक है, तो इसका सिंपल एक एग्जांपल मैं बता दे रहा हूँ, तो आप इस बात को समझ लीजिए तो आप कोई भी क्वेश्चन आप समझ जाएंगे। ठीक है, तो मान लीजिए यहाँ तीन चार्ज है। ठीक है, तो ये मान लीजिए प्लस क्यू या ये माइनस क्यू, ये प्लस क्यू, वैल्यू कुछ भी हो सकता है, मैंने यहाँ इक्वल लिया है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, या SUPERPOSITION PRINCIPLE क्या बताता है कि मान लीजिए इस चार्ज के ऊपर मैं फोर्स निकालना है। अभी कूलम्स लॉ बताता है कि दो चार्ज के बीच में फोर्स रहता है, तो मान लीजिए ये चार्ज इसको अट्रैक्ट करेगा। ठीक है, तो आपको क्या ध्यान रखना है कि किसके ऊपर आपको नेट फोर्स निकालना है, तो उस चार्ज के ऊपर आप फोर्स निकाल लीजिए। हम्म, तो पहले हम देखेंगे कि ये चार्ज इसको अट्रैक्ट कर रहा है, क्यों? क्योंकि ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। अभी ये चार्ज भी पॉजिटिव है तो ये भी इसके तरफ रहेगा। अभी ये भी इसको फोर्स लगाएगा, लेकिन वो हमको लेना देना नहीं है, हम निकाल रहे हैं इसके ऊपर कितना नेट फोर्स है। तो हम देख रहे हैं कि ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है, ये मार्क कीजिए, और ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है।
तो अभी SUPERPOSITION PRINCIPLE बताता है कि ये दोनों जो फोर्स है ये इंडिविजुअली एक्ट करेंगे। When this, this force acts between this two, so this one, this charge will not affect. इसका मतलब हम ये चार्ज को छोड़ के हम कूलम्स लॉ ये दोनों के बीच में लगा सकते हैं, ठीक है। और जब ये दोनों के बीच में हम फोर्स निकालेंगे तो ये इसका फोर्स का कोई इफेक्ट नहीं होगा जो ये दोनों के बीच में लगता है। तो अभी फोर्स हम निकालना है, मान लीजिए एफ वन, ये एफ टू, है ना। तो उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको दो वेक्टर को ऐड करना है, बस यही आपको काम है। और वेक्टर एडिशन का फॉर्मूला लगाना है, ठीक है, और कुछ नहीं करना। तो यही आपको करना है। अभी मान लीजिए और एक चार्ज है यहाँ पर, ठीक है, तो ये नेगेटिव चार्ज है, तो ये क्या करेगा, उसको नीचे की तरफ फोर्स लगाएगा क्योंकि ये रिपेल करेगा, ठीक है। तो ये तीन फोर्स हो गए मान लीजिए। अब ये तीन फोर्स का हमको सम निकालना है, वेक्टोरियली हम ऐड करना है, ठीक है। तो यही आपका समझ में आना है। तो जितना भी चार्ज हो, चार्जेस रखे हो, तो कोई एक चार्ज के ऊपर वो बताया जाएगा, तो उस जगह पे आपको फोर्स कंसिडर करना है individually, hmm, as if no other charges are present. जैसे मैंने बताया, ये, ये फोर्स जब हम कूलम्स लॉ लगाएंगे दो चार्ज के बीच में, so will assume that this charges are not there, ठीक है। तो यही आपका SUPERPOSITION PRINCIPLE बताता है। तो अभी हम यहाँ पर एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी क्वेश्चन इस तरह से है कि three point charges plus Q, charges plus Q each are kept at the vertices of an equilateral triangle of side L centimeter. Okay, determine the magnitude and sign of the charge to be kept at its centroid so that the charges at its vertices remain in equilibrium. तो अभी ये तीन चार्ज रखे तो ये एक दूसरे को इंटरैक्ट करेंगे, ठीक है। अभी एक और चार्ज हमको ये सेंट्रॉइड में रखना है। अभी सेंट्रॉइड क्या होता है वो भी आपको मैथमेटिकली समझना है। तो centroid is the point of intersection of medians of a triangle. तो मीडियन क्या होता है फिर, Line joining the vertex and mid point of opposite side. तो देखिए ये मिड पॉइंट है इस, इस साइड का, ये इक्वल है। फिर ये दो, इसका मिड पॉइंट ये है, तो अपोजिट वर्टेक्स ज्वाइन करेंगे तो ये मीडियंस, और medians, there are three medians and they all pass through one point and that is called centroid. तो ये सेंट्रॉइड है। अभी इसमें कितना चार्ज रखने से, अ, एनी वन और each one will be in equilibrium. अब इक्विलिब्रियम के बारे में हमने पिछले वीडियो में देखा है ना कि उसमें नेट फोर्स ज़ीरो होता है, ठीक है। तो अभी आप each charge is in equilibrium बताया, तो इसका मतलब आप कोई भी चार्ज लेके कर सकते हैं। आप चाहे यहाँ ले सकते हैं, ये चार्ज को ले सकते हैं या ये चार्ज को ले सकते हैं, क्योंकि इस तीनों चार्ज में सो नेट फोर्स ज़ीरो रहेगा, ठीक है। तो अभी इसका मतलब है आप कोई भी एक चार्ज जो वर्टेक्स में है उसमें कितने सारे फोर्स लग रहे हैं वो निकाल लीजिए, फिर उसका रिजल्टेंट ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमको काम करना है। तो अभी मैंने सोचा मैं इसमें करूँगा, आप चाहे तो इसमें भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन के हिसाब से, अ, each charge at the vertice, vertices remain in equilibrium, तो मैंने यहाँ लिया। अभी मेरा क्या काम है कि इस चार्ज के ऊपर क्या-क्या फोर्स लगते हैं, ठीक है, तो वो हम मुझे निकालना है और उसमें नेट चार्ज ज़ीरो हो जा, अ, नेट फोर्स ज़ीरो होना चाहिए। तो अभी हम देखते हैं कि ये जो चार्ज है पॉजिटिव है और ये पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करेंगे, लेकिन हमें याद रखना है कि इस चार्ज के ऊपर फोर्स क्या है, तो ये क्या करेगा, रिपेल करेगा। तो ये आ गया, देखिए, तो मैं इसको लिखता हूँ एफ सी बी, यानी force on C due to charge at B, okay. तो ये मैंने लिखा, ओके। अभी ये चार्ज भी है यहाँ पर, तो ये भी पॉजिटिव है, then positive positive will repel, तो ये भी इधर फोर्स आ जाएगा, तो ये एफ सी ए। अब इसका लेंथ एल है, इक्विलेटरल है, ठीक है। तो ये आ गया दो फोर्स। अभी बताता है यहाँ पर कितना चार्ज रखना है कि इसका नेट फोर्स ज़ीरो होगा, ठीक है। तो अभी क्या कर सकते हैं, ये दोनों फोर्स का रिजल्टेंट हम निकाल लेंगे, ठीक है। ये दोनों फोर्स का रिजल्टेंट निकाल लेंगे तो वो किधर आएगा, parallelogram law of addition, vector addition से ये इसके बीच में आएगा। ओके, अब ये एंगल कितना है, तो जब भी दो वेक्टर को ऐड करना है तो उसके बीच में एंगल मालूम होना चाहिए। तो क्या, क्या है इसमें 60 डिग्री है, क्योंकि ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है, देखिए 60 डिग्री, ये 60 डिग्री। तो दो एंगल के बीच में, सॉरी, दो वेक्टर के बीच में एंगल थीटा रहता है, तो हम उसका रिजल्टेंट निकाल सकते हैं। और कभी-कभी क्या होता है, दो तीन फोर्सेस रहते हैं, तो हम क्या करेंगे, उसका कंपोनेंट्स निकालेंगे, परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स एक्स एक्सिस में, वाई एक्सिस में। तो पूरे जो तीन चार वेक्टर होते हैं उसका हम दो वेक्टर में कन्वर्ट कर देंगे, एक अलोंग एक्स एक्सिस और अलोंग वाई एक्सिस। फिर वो दोनों वेक्टर का X axis, vector along X axis और वेक्टर अलोंग वाई एक्सिस, उसका हम रिजल्टेंट निकालेंगे। तो वो भी एक तरीका है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं दो फोर्स लग रहे हैं, ठीक है, और इसका रिजल्टेंट हम निकालेंगे और जो उसका रिजल्टेंट होगा ये इसके इस ये जो यहाँ पर चार्ज रखेंगे उसके साथ इक्वल हो जाएगा या उसके साथ नेट ज़ीरो हो जाएगा। तो ये हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हम इस तरह से कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ दोनों फोर्स है और दोनों फोर्स के बीच में सिंपल एंगल है। तो एफ सी बी क्या होगा, तो एफ सी बी हम पहले निकाल लेंगे। तो ये जो फोर्स निकालने के लिए कूलम्स लॉ लगाएंगे, के हम आसान फार्मूला पहले एक बार लिख लेते हैं, आर स्क्वायर। तो ये फार्मूला है कूलम्स लॉ से हमको मिलता है। तो इस केस में के क्यू वन क्या है, तो ये जो फोर्स है ये दोनों के बीच में, तो क्यू इंटू क्यू बाई ये डिस्टेंस देखिए एल, तो एल स्क्वायर हो गया। किस साइड में है, अलोंग बी ए। देखिए तो बी से लेकर बी से लेकर सी तक है, सॉरी ये फोर्स निकालना है, ये सी है, बी से लेकर सी तक की डायरेक्शन में। अभी एफ, उसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ओके। फिर उसके बाद क्या करेंगे हम, और एक फोर्स जो है सेकंड फोर्स वो निकाल लेंगे। तो एफ सी ए, K Q one Q two by R square. हाँ, तो इसका हम लिखेंगे के, इसका भी Q square by L square आ जाएगा। देखिए ये, तो ये ए सी की तरफ है, along A C, repulsive force है, फोर्स है ये। और थीटा कितना है, 60 डिग्री, ये दोनों के बीच में। तो ये दोनों के बीच में हम रिजल्टेंट निकाल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर कितना चार्ज रखना है, कौन सा चार्ज रखना है, ये पूछ रहा है, ठीक है। तो हम अभी डिसाइड करते हैं इसका रिजल्टेंट निकालने के लिए। अभी रिजल्टेंट क्या होता है, जब, जो पैरेललोग्राम लॉ बताता है, यदि दो वेक्टर को एक ही वर्टेक्स से हम लेते हैं, ठीक है, तो उसका रिजल्ट थीटा ये है, तो उसका रिजल्टेंट इसके बीच में आता है, और इसका पैरेललोग्राम बनने से इसका जो डायगोनल है वो this is the resultant, ये ए, ए बी वेक्टर का। So this is A plus B. तो यही है आपको समझना है। तो फॉर्मूला क्या है रिजल्टेंट का? सो रिजल्टेंट का जो मैग्नीट्यूड है उसका फॉर्मूला है root over A square plus B square plus two A B cos theta. देखिए तो ये मैग्नीट्यूड आ जाता है, ये फॉर्मूला है। तो हम अभी दो, दो वेक्टर है हमारे पास, ठीक है, तो इसके बीच में हम आ, कैसे निकाल सकते हैं। और एक चीज़ आप देखिए, दोनों का जो मैग्नीट्यूड है ना वो सेम है, क्योंकि चार्जेस सेम है, है ना, और डिस्टेंस भी सेम है, तो ये दोनों का तो सेम मैग्नीट्यूड आ रहा है। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, नहीं तो इस फॉर्मूले में आप लगा दीजिए F C B square plus F C A square, magnitude ले लीजिए two F C B F C A cos theta. ये तो अभी हम आ, इसका वैल्यूज़ हम पुट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ यदि आप चाहते हैं तो एक और तरीका फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों इक्वल फोर्सेस हैं, ठीक है, इक्वल फोर्स होता है, तो इसको एक F C B F C A, तो सिर्फ एक वेक्टर लेके आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, वो आसान होगा। तो नहीं तो ये ऊपर वाले जो वैल्यूज़ है ये भी आप पुट करके कर सकते हैं।
तो आप सिंगल वेक्टर करके इसको कीजिए, ये आसान हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। जैसे आप, अ, उसको F square plus F square plus two F square cos theta, तो यहाँ पर हमने क्या लिया, F C B is equal to F C A is equal to F, ये ले लिया, तो ये आसान हो गया। देखिए तो two F square plus two F square cos theta, तो आप इसको और भी, अ, टू कॉमन ले सकते हैं, क्या आ जाएगा वन प्लस कॉस थीटा। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिंप्लीफाई कर दिया, तो two F square plus two F square cos theta, two F square common लेने के बाद ये फार्मूला आप लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ स्क्वायर रूट है ना, तो यदि हम ये वन प्लस कॉस थीटा को, अ, ये two cos square theta by two ये फार्मूला लगा देंगे ये ट्रिग्नोमेट्री का, तो यहाँ स्क्वायर आ जा रहा है और जो प्लस फैक्टर है वो भी चला गया, तो हम इसको स्क्वायर रूट से बाहर ले सकते हैं, तो इसलिए हमने ये फार्मूला लगाया। ओके, तो टू एफ, देखिए टू और टू बाहर आ गया, एफ स्क्वायर का एफ हो गया, cos square theta by two का कॉस थीटा बाई टू हो गया, तो सब फैक्टर्स आउट ऑफ रूट हो गए। तो अभी एफ का क्या था, हमने ऊपर देखा था K Q square by L square, और थीटा सिक्सटी है तो कॉस थर्टी हो गया, कॉस सिक्सटी बाई टू, यहाँ पर हाफ एंगल है देखिए। ओके, तो कॉस थर्टी, फिर हमने यहाँ वैल्यू पुट कर दिया two K Q square by L square, cos thirty का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू, फिर इसको सिंप्लीफाई करके ये आ गया K Q square root three by L square. तो ये नेट फोर्स होगा, ठीक है। नेट फोर्स किसका, ये दो फोर्सेस का, F C B and F C A का, ये इन दोनों का नेट फोर्स हो गया। ओके, अभी जो हमने नेट फोर्स निकाला वो यहाँ पर हो जाएगा। अभी यहाँ पर क्या है, इक्वल फोर्सेस है, ये इक्वल है, इसलिए जो रिजल्टेंट होगा वो भी ये बीच में से जाए, यानी कि एंगल बाइसेक्टर के ज़्यादा थर्टी डिग्री में जाएगा। तो इसका मतलब हम देख सकते हैं कि ये 30 डिग्री एंगल में अलाइंड है। और ये जो, अ, सी जी है, ये जो मीडियन है, यूजुअली क्या होता है, median, uh, medians bisect the opposite side, लेकिन इक्विलेटरल ट्रायंगल में, अ, ये मीडियन एंगल बाइसेक्टर का भी काम करता है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का भी काम करता है, ऑल आर सिमिलर। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि ये, अ, ये जो मीडियन है, this is also the angle bisector. तो ये 30 डिग्री हो गया इसमें। ये सिंपल ज्योमेट्री कॉन्सेप्ट है। तो हम ये देख रहे हैं कि ये दोनों फोर्स का रिजल्टेंट ठीक इस, इस लाइन पे है, ठीक है। तो ये, ये फोर्स इधर है ये दोनों का। अभी हम यहाँ पर कौन सा चार्ज रखने से इस फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में आएगा। देखिए इसमें पॉजिटिव चार्ज है, तो यहाँ पर हमें क्या रखना पड़ेगा फिर, फोर्स इधर होने के लिए तो नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज होना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चार्ज जो है इस साइड अट्रैक्टिव फोर्स होना पड़ेगा। तो इसलिए ये यहाँ पर हम ऐसा चार्ज रखेंगे कि इसके अपोजिट में फोर्स आएगा and net force is zero, okay. तो इसलिए हम यहाँ पर एक नेगेटिव चार्ज रखेंगे, मान लीजिए Q, या आप, हम्म, Q1 भी ले सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये दोनों का फोर्स हम निकालेंगे, ये दोनों के बीच में, ठीक है। तो ये दोनों के बीच में हम फोर्स निकालेंगे तो उसके साथ ये रिजल्टेंट इक्वल हो जाएगा, then net force will be zero. तो अभी हमें क्या करना है, ये दोनों के बीच में फोर्स निकालना है, taking Q as the charge placed at the centroid. चलिए अभी यहाँ पर जो मैंने डायग्राम बनाया फिर से, तो ये चार्ज और ये चार्ज के बीच में हमको फोर्स निकालना है, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या है, F is equal to, इसको हम, अ, फार्मूला ले लेंगे, ये C है, C due to charge present at centre of, uh, centroid, okay, G. तो एफ सी जी क्या निकलेगा, ये K Q capital Q by ये डिस्टेंस, ठीक है, ये डिस्टेंस मान लीजिए R, R square along C Q या सी जी, अलोंग सी जी। तो ये समझ में आ गया, ये दोनों के बीच में फोर्स। अभी, अ, चार्ज तो है हमारे पास, क्यू है, कैपिटल क्यू है, लेकिन ये डिस्टेंस है ना, तो ये डिस्टेंस जो है, ये डिस्टेंस हमें निकालना पड़ेगा इन टर्म्स ऑफ एल। ये आपको थोड़ा काम करना पड़ेगा ये, क्योंकि हम, हमें एल के साथ एक्सप्रेस करना है। तो अभी इसके लिए क्या करेंगे, तो ये जो टोटल जो मीडियन है उसको एक्स ले लेते हैं। तो अभी हमारे पास देखिए एक ऐसा डायग्राम बन जा रहा है, देखिए ये ए है, ये पी है और ये सी है। देखिए आपको मैं डिटेल में बता रहा हूँ ताकि आप समझ सकें और दूसरे सिचुएशन में भी आप उसको फॉलो कर सकें, ठीक है। तो अभी हमारे पास ये आर को एक्सप्रेस करना है इन टर्म्स ऑफ एल, क्योंकि ये डिस्टेंस, ये हमें, आ, फोर्स निकालना है। अभी हमारे पास पूरा मीडियन है, ये पी सी ए मैंने ले लिया, पी सी ए ये वाला ट्रायंगल। तो इसमें देखिए ये मीडियन है इसलिए ये एल बाई टू हो गया, और ये मैंने एक्स ले लिया। जैसे मैंने बताया कि ये मीडियन है, ये हमेशा 90 डिग्री नहीं होता है, लेकिन इक्विलेटरल ट्रायंगल, अ, में ये अल्टीट्यूड भी बन जाता है, सेम होते हैं, तो ये 90 डिग्री ले सकते हैं। ओके, तो अभी हमारे पास ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो इसमें से हम एक्स निकाल लेंगे। So in triangle A P C, so right triangle में hypotenuse square is equal to L by two square plus x square. तो ये पाइथागोरस थ्योरम लगा दिया, तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा L square minus L square by four. देखिए तो समझ में आया। देखिए मैं जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो L square is equal to L by two whole square plus x square by Pythagoras theorem. यहाँ से, अ, एक्स स्क्वायर आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, L square minus L square by four ये इधर आ जाएगा। फिर ये सॉल्व करके x is equal to L root three by two आ गया, ठीक है, L root three by two. तो ये, ये पूरा पार्ट आ गया ये, लेकिन अभी हमको चाहिए इतना, ठीक है, अभी हमने पूरा निकाल लिया, तो अभी हमें इतना चाहिए। तो और एक पॉइंट जो है मीडियन का क्या होता है, centroid divides the median in one is to two ratio. तो इधर पार्ट वन होता है, इधर टू पार्ट्स रहता है, सो वन इज टू टू। तो मीडियन, मीडियन जो होता है so two is to one part में ये वर्टेक्स के तरफ से डिवाइड करता है। तो इसलिए हम, अ, ये टू पार्ट्स हो गए, ये टू पार्ट्स इधर, two parts out of three parts of x. तो इसका मतलब क्या हो गया, हम अभी लिख सकते हैं कि G C is equal to, G C is equal to two out of three parts, है ना, तो two third of P C, G C is equal to two third of P C, यानी कि टू थर्ड ऑफ एक्स। ये तो होपफुली आपको समझ में आ गया, क्योंकि ये ज्योमेट्री है, ये वन रेशियो इधर टू रेशियो पूरे हैं three, okay, so two is to three ये आपका रेशियो मिल जाएगा। तो जी सी, इसका मतलब हमको क्यों जी सी निकाल रहे हैं, ये आर चाहिए, देखिए ये आर, तो इसलिए R is equal to two by three x, so therefore R is equal to two by three x और टू बाई थ्री एक्स क्या निकाला हमने, L root three by two. तो देखिए अभी हमारे पास मैंने क्या बताया था, R should be expressed in terms of L, तो इसलिए ये सब हमें ज्योमेट्रिकली करना पड़ा। तो अभी R is equal to L by root three आ गया ये, तो इसे कैंसिल कर सकते हैं, तो वो एल बाई रूट थ्री आ गया। तो देयरफॉर फोर्स सी जी, अभी ये, ये जो फोर्स है तो इसका, इसको हम पुट कर देंगे आर का value. So K Q capital Q by L by root three square, तो बन जाएगा K Q capital Q three by L square. तो हमारे पास ये हो गया along C G, along C जी। अभी आप डायग्राम से देख सकते हैं, अभी हमने इधर में जो फोर्स निकाला था रिजल्टेंट और इधर जो फोर्स है, अभी दोनों देखिए अपोजिट आ गया, तो इसका मतलब ये दोनों इक्वल होने पड़ेंगे, है ना, इक्वल होने पड़ेंगे, इसलिए हम पहले वाले जो फोर्स है उसको और इसको इक्वल कर देंगे। सो एफ सी जी प्लस जो रिजल्टेंट पहले निकाला था।
तो यहाँ पर ये पुट कर दिया, पहले का ये फोर्स और ये पहले का फोर्स, रिजल्टेंट फोर्स। तो इसको सॉल्व करके Q is equal to minus root three by three Q आया। ठीक है, तो that means, uh, negative charge of the value root three by three Q, या इसको आप, uh, क्यू बाई रूट थ्री भी लिख सकते हैं। तो इतना चार्ज सेंट्रोइड में रखने से फिर all the charges the vertices will be in equilibrium. तो ये तरीके से आप सॉल्व करना। Thank you.